लाखों लाखों भारतवासी जो इंसाफ के द्वारा इस समारोह को देख रहे हैं।
आज हमारे पास डेमोग्राफी है, आज हमारे पास डेमोक्रेसी है, आज हमारे पास डाइवर्स डाइवर्सिटी है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी स्वतंत्रता दिवस पर लगातार 11वीं बार लाल किले पर तिरंगा फहराएंगे। इस उपलब्धि से वे पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह से आगे निकल जाएंगे, जिन्होंने लगातार 10 बार ऐसा किया था। हालांकि पीएम मोदी पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू से पीछे हैं, क्योंकि उन्होंने लगातार 17 बार दिल्ली के लाल किले पर झंडा फहराया था।
लाल किले पर झंडा फहराने का रिकॉर्ड भारत के पहले प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के नाम है। उन्होंने उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस तक लगातार तिरंगा फहराया। उनके बाद पूर्व प्रधानमंत्री एवं भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 16 बार झंडा फहराया। उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ छिहत्तर तक लगातार पाँच बार और फिर 1980 से उन्नीस सौ चौरासी तक लगातार पाँच बार राष्ट्र को संबोधित किया। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह के नाम भी लाल किले पर झंडा फहराने का उल्लेखनीय रिकॉर्ड है। उन्होंने 2004 से 2013 तक लगातार 10 बार ऐसा किया। उनके कार्यकाल में इस महत्वपूर्ण राष्ट्रीय आयोजन में लगातार भागीदारी देखी गई। पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का तिरंगा फहराने का रिकॉर्ड पंडित नेहरू के बाद दूसरे नंबर पर है। उन्होंने उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ छिहत्तर और फिर 1980 से उन्नीस सौ चौरासी के अपने कार्यकाल के दौरान लगातार पाँच बार तिरंगा फहराते हुए राष्ट्र को संबोधित किया।
भारत इस बार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में अठहत्तरवां स्थापना दिवस मना रहा है। इसको लेकर तमाम तरीके की तैयारी पूरी कर ली गई है। उधर सुरक्षा को लेकर भी दिल्ली सहित देश भर में माकूल व्यवस्था की गई है। मिली जानकारी के मुताबिक इस साल लाल किला परिसर में आयोजित स्वतंत्रता दिवस समारोह में करीब 18,000 मेहमान शामिल होंगे। इनमें से 4,000 विशेष अतिथि महिलाओं, किसानों, युवाओं और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों सहित विभिन्न वर्गों से आएंगे। वहीं इस साल के समारोह में ओलंपिक में भाग लेने वाले सभी एथलीटों को आमंत्रित किया गया है। इसमें पेरिस ओलंपिक में भाग लेने वाले एथलीट भी शामिल हैं। उनकी उपस्थिति का मकसद अंतर्राष्ट्रीय मंच पर उनके योगदान और उपलब्धियों को सम्मानित करना है। इस साल स्वतंत्रता दिवस समारोह बहुत ही भव्य होने वाला है, जिसमें भारत की विविधतापूर्ण आबादी को दर्शाते हुए बड़ी संख्या में लोग शामिल होंगे।
आज़ादी के लिए लंबा संघर्ष करने के बाद हमारे देश को ब्रिटिश हुकूमत से आज़ादी मिली थी। इस दिन स्वतंत्रता सेनानियों को याद करते हुए आज़ादी का जश्न मनाया जाता है। अब स्वतंत्रता दिवस बहुत नज़दीक है, जिसकी तैयारियां शुरू हो चुकी है। बता दें, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत को आज़ादी मिली थी। इस ऐतिहासिक दिन के बाद से 15 अगस्त को भारत के स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। लेकिन खास बात यह है कि इसी दिन यानी 15 अगस्त को कुछ और भी देश हैं जो आज़ादी का जश्न मनाते हैं।
इसमें South Korea, North Korea, Bahrain, Liechtenstein और कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य शामिल है।
भारत अपना अठहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस दिल्ली के लाल किले पर झंडा फहराने के साथ 15 अगस्त को करने जा रहा है। तमाम तरीके की तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। पहाड़ों से मैदानों तक और कश्मीर से कन्याकुमारी तक चारों तरफ देश में उत्साह और उमंग का माहौल देखने को मिल रहा है। इस साल स्वतंत्रता दिवस पर 2024 की ऑफिशियल थीम विकसित भारत है। यह थीम 2047 तक भारत को एक विकसित राष्ट्र में बदलने के सरकार के दृष्टिकोण का प्रतीक है। यह थीम बुनियादी ढांचे, शिक्षा और स्वास्थ्य सेवा जैसे प्रमुख क्षेत्रों में ध्यान केंद्रित किया जा सके।